हेलो फ्रेंड्स, मैं Amit Malviya एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल के एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों, अगर आप एक CSC VLE हैं तो आप सभी CSC VLE के लिए बहुत ही बड़ी अपडेट निकल कर आई है CSC में। इस गर्मी आप सभी CSC VLE को जो है एक नया काम मिलने वाला है, मतलब पूरे गर्मी के सीजन में आप जो है इस काम से रजिस्ट्रेशन करके अच्छी अर्निंग कर सकते हैं। और दोस्तों, इस स्कीम की सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आप जो है यहाँ पर कैंडिडेट का रजिस्ट्रेशन करते हैं तो एक सौ का जो कमीशन है जो आपको CSC की तरफ से दिया जाएगा। और अगर आप यहाँ पर जो है स्टूडेंट को ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं तो उसके लिए आप जो है एडिशनल चार्ज भी कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आप लोगों को इस स्कीम के बारे में डिटेल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने वाला हूं, किस तरह से यहां पर आपको जो है स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन करना है, किस तरह से आप जो है उनको यहां पर टेस्ट दिलवाकर उनको जो है सर्टिफिकेट प्रोवाइड करेंगे और सारी प्रोसेस में आपको जो है कम से कम तीन सौ रुपए तक का कमीशन यहां पर जो है मिलने वाला है। तो वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है, तो वीडियो को लाइक अभी से कर दीजिए और चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। इसी तरह का कंटेंट आप लोगों को हमारे चैनल के माध्यम से मिलता रहता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले आपको जो है अपना डिजिटल सेवा पोर्टल लॉगिन कर लेना है। जैसे ही आप अपना डिजिटल सेवा पोर्टल लॉगिन कर लेते हैं तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज आपको दिखाई देगा। आपको यहाँ पर जो है सर्विसेज वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ सर्विसेज वाले बटन पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने डिजिटल सेवा पोर्टल की काफी सारी सर्विसेज आ जाती है। आपको यहाँ सर्च बॉक्स में सर्च कर लेना है बेसिक। तो जैसे ही आप यहाँ पर बेसिक लिखेंगे तो यहाँ पर आपके सामने basic computer course CSC academy का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। आपको क्लिक here वाले बटन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज आ जाएगा CSC अकेडमी का। अभी दोस्तों यहाँ पर आपको जो है लॉगिन का बटन दिखाई देगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको जो है सेंटर लॉगिन वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेंटर लॉगिन वाले बटन पे क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको कनेक्ट विद डिजिटल सेवा का ऑप्शन आएगा, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपके सामने CSC अकेडमी का इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों CSC अकेडमी के माध्यम से काफी सारे कोर्स जो है गवर्नमेंट के द्वारा चलाए जाते हैं, जिसमें से एक सर्टिफिकेट है यहाँ पर आपको बीसीसी का, ठीक है ना, जो कि बेसिक कंप्यूटर का कोर्स होता है। तो आपको क्या करना है, बीसीसी कोर्स वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप बीसीसी कोर्स वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एड स्टूडेंट का बटन मिलेगा, आपको जो है यहाँ पर क्लिक कर देना है। बाकी यहाँ पर जो और भी अलग-अलग कोर्सेज है इसके बारे में भी हमारे चैनल पे जो है वीडियोस आते रहेंगे, तो उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है, ताकि हमारे चैनल के वीडियो आपको मिले सबसे पहले। तो दोस्तों जैसे ही आप यहाँ एड स्टूडेंट वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने स्टूडेंट का फॉर्म फिलअप करने का एक ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है ना। अब आपको यहाँ पर स्टूडेंट की डिटेल को फिलअप कर देना है, जिसमें कि यहाँ पर आपको स्टूडेंट का पूरा नाम एंटर करना है, जो भी उनके आधार कार्ड में लिखा है उसके अकॉर्डिंग। फादर्स नेम यहाँ पर एंटर करना है, यहाँ पर मदर्स नेम एंटर करना है, यहाँ पर डीओबी लिखना है इस कैलेंडर के माध्यम से, ठीक है ना। जेंडर यहाँ पर सिलेक्ट करना है, मेल फीमेल। क्वालिफिकेशन आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है कि जिस स्टूडेंट का आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं वो दसवीं से कम पढ़ा हुआ है, दसवीं से ज्यादा पढ़ा हुआ है, ठीक है ना, या बारहवीं पढ़ा हुआ है, ग्रेजुएट है, पोस्ट ग्रेजुएट है, तो आप जो है अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर इसको सिलेक्ट कर लेंगे। कैटेगरी आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेनी है, general, S T, S C, OBC जो भी कैटेगरी है। स्टेट आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है।
सभी स्टेट में सर्विस लाइव है, आप किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं। डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पर चयन कर लेना है, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है। उसके बाद यहाँ पर आपको कस्टमर का एड्रेस फिलअप कर देना है, एरिया का पोस्टल पिन कोड आपको यहाँ पर एंटर कर देना है, फोन नंबर यहाँ पर डालना है, मतलब मोबाइल नंबर डालना है, ईमेल आईडी यहाँ पर डालना है और जो कैंडिडेट है उसका एक फोटो आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है। सारी इन्फॉर्मेशन को फिल करने के बाद यहाँ पर आपको जो है कैंडिडेट का फोटो अपलोड कर देना है। उसके बाद पे नाउ वाले बटन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर पे नाउ वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको जो है रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा वॉलेट में, जहां से कि मात्र आपको एक सौ तिरासी रुपए का पेमेंट करना रहेगा। और इस पर आपको जो है कमीशन की अगर हम बात करें तो तीन सौ चौवन रुपए का जो है सर्टिफिकेट यहाँ पर सेल किया जाएगा, जो बेसिक कंप्यूटर कोर्स का सर्टिफिकेट है, ठीक है ना। मोटा मोटा अगर हम यहाँ पर देखें तो आपको जो है एक सौ सत्तर रुपए से लेकर एक सौ अस्सी रुपए तक का कमीशन यहाँ पर जो है CSC की तरफ से प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है ना। और यहाँ पर और इसमें आप जो है इंक्लूडेशन कर सकते हैं अगर आप जो है कस्टमर को थोड़ा बहुत सिखा देते हैं। और टोटल मिलाकर आप जो है कस्टमर को यहाँ पर पाँच सौ रुपए का भी चार्ज करते हैं सर्टिफिकेट के लिए, तो आपको जो है काफी ज्यादा बचत हो जाने वाली है। मतलब एक स्टूडेंट को अगर आप यहाँ पर करवाते हैं तो आपको जो है एक स्टूडेंट को जब आप कंप्लीट कोर्स करवा देंगे, उनका एग्जाम कंप्लीट करा देंगे, तो आपको यहाँ पर जो है तीन सौ रुपए के आसपास जो है बचत हो जाएगी, ठीक है ना। अब आपको यहाँ पर जो है पेमेंट कर देना है। जैसे ही आप पेमेंट कर देते हैं तो यहाँ पर जो है कस्टमर का रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाता है। अब दोस्तों आपको जो है दोबारा से CSC अकेडमी के डैशबोर्ड पर आ जाना है। यहाँ पर आपको जो है बीसीसी कोर्स वाले बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको व्यू स्टूडेंट वाले बटन पे क्लिक करना है। तो जैसे आप व्यू स्टूडेंट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो जितने भी सारे स्टूडेंट के आपने यहाँ पर रजिस्ट्रेशन किए हैं उन सभी की लिस्ट आपको यहाँ पर बता दी जाएगी, ठीक है ना। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं स्टूडेंट का नाम क्या था, स्टूडेंट का स्टेट क्या था, आईडी भी यहाँ पर जो है बता दिया जाएगा, यूजर नेम यहाँ पर है और पासवर्ड भी यहाँ पर आ चुका है। भी व्यक्तियों का आपने पेमेंट कर दिया है, यहाँ पर आपको पेमेंट स्टेटस पेड बताएगा, ठीक है ना। जैसे कि आप देख रहे हैं हमने पेमेंट कर दिया है तो यहाँ पर हमको जो है पेड दिखा रहा है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर जो यूजर आईडी है ये आपको जो है जो भी आपका कैंडिडेट या जो स्टूडेंट है उसको प्रोवाइड कर देनी है। यूजर नेम आपको ये वाला जो है प्रोवाइड कर देना है और मोबाइल नंबर जो रहेगा कैंडिडेट का वो उनका पासवर्ड रहेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर अब आपको क्या करना है, जैसे कि हमने यूजर नेम को यहाँ से कर लिया है कॉपी, अब आपको जो है दोबारा से जो आपका डिजिटल सेवा पोर्टल का जो बीसीसी का कोर्स का जो वेबसाइट है आपको यहाँ पर कैंडिडेट को रिडायरेक्ट करना होगा। अब यहाँ पर आपको जो है लॉगिन वाले बटन पे आना है। यहाँ पर आपको जो है सेंटर लॉगिन नहीं, यहाँ पर आपको जो है स्टूडेंट से भी लॉगिन करवा देना है, ठीक है ना। ये वाली वेबसाइट जो है आप स्टूडेंट को दे देंगे। यहाँ पर जो यूजर आईडी आपने अभी कॉपी किया है उसको हम करते हैं पेस्ट। पासवर्ड में जो आपने कैंडिडेट का मोबाइल नंबर डाला था वो पासवर्ड डालेंगे, साइन इन वाले बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर जो है कैंडिडेट का डैशबोर्ड कुछ इस तरह से दिखाई देगा, ठीक है ना। जैसे कि कैंडिडेट की फोटो यहाँ पर दिखाई देगी, कैंडिडेट का नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी यहाँ पर दिखाई देगा। यहाँ पर आपने कैंडिडेट का रजिस्ट्रेशन कब किया था वो सारी इंफॉर्मेशन आपको दिखाई देगी। अब दोस्तों यहाँ पर आपको जो है लॉन्च कोर्स का एक ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको जो है स्टार्ट वाले बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पर हिंदी इंग्लिश का आपसे पूछा जाएगा, आप जो है जो भी कैंडिडेट जैसे भी करना चाहता है उसको जो है हिंदी में अगर मॉड्यूल चाहिए तो हिंदी में उसको जो है यहाँ पर मॉड्यूल मिल जाएंगे। टॉपिक यहाँ पर जो है देख सकता है और टॉपिक को जो है पढ़ सकता है और कंप्यूटर के बारे में स्टडी कर सकता है, ठीक है ना। यहाँ पर आपको वीडियो टॉपिक भी मिलेंगे इस तरह के, ठीक है ना।
नमस्ते चाची, आप कैसी हैं?
जैसे कि आप देख रहे हैं तो यहाँ पर आपको जो इस तरह के वीडियो टॉपिक भी मिलेंगे जिसके माध्यम से कैंडिडेट जो है लर्निंग कर सकता है, सीख सकता है कंप्यूटर के बारे में, शिक्षा के बारे में सारी चीजें वो यहाँ पर देख सकता है, ठीक है ना। यहाँ पर जो है जितने भी सारे मॉड्यूल्स है उन सभी को जो है कैंडिडेट को पहले तो क्लियर करवा देना है। जो भी आपने स्टूडेंट एड किया है उनको आप क्लियर करवा देंगे, ठीक है ना।
उसके बाद आपको क्या करना है, डैशबोर्ड वाले बटन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको जो है पेपर देने का एक ऑप्शन मिलेगा जिसमें कि असाइनमेंट को कैंडिडेट को क्लियर करवाना है। आप स्टार्ट नाउ वाले बटन पर क्लिक करेंगे, आपके सामने इस तरह का एग्जाम आ जाएगा, ठीक है ना, जिसमें कि आपसे जो कोर्स है उसके बारे में पूछा जाएगा। जैसे कि कोर्स में आप देख रहे हैं बेसिक कोर्स कंप्यूटर के बारे में पूछा जाएगा, तो मॉड्यूल्स यहाँ पर आपको बताया जाएगा, introduction of computer, operating system of computer, मतलब यहाँ पर कंप्यूटर के बारे में कंप्लीटली जानकारी दी जाएगी जो कि आप अपने स्टूडेंट को दे सकते हैं, ठीक है ना। उसके यहाँ पर आपको जो है एक अटेम्प्ट जो है 25 मार्क का एक पेपर रहेगा जिसमें से आपको जो है पासिंग मार्क यहाँ पर लेकर आना है। तो यहाँ पर जैसे ही कैंडिडेट जो है सारे असाइनमेंट को क्लियर कर लेता है तो फिर उसका डैशबोर्ड पर यहाँ पर एक सर्टिफिकेट जनरेट हो जाता है। यहाँ पर जो है कैंडिडेट का बीसीसी सर्टिफिकेट आ जाएगा। आप गेट सर्टिफिकेट वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है इस तरह का जो सर्टिफिकेट है वो आ जाएगा। इसको डाउनलोड करके प्रिंट करके आपको जो है जो भी आपका स्टूडेंट है उनको प्रोवाइड कर देना है। दोस्तों इससे क्या होगा कि जो भी स्टूडेंट है उनको जो है एक बेसिक कंप्यूटर कोर्स का जो सर्टिफिकेट होता है वो मिल जाएगा। तो इस तरह से आप जो है आपके आसपास के जितने भी सारे स्टूडेंट है उनका ज्यादा से ज्यादा रजिस्ट्रेशन करिए, उनको जो है कंप्यूटर के बारे में नॉलेज दीजिए और उनको जो है ये सर्टिफिकेट प्रोवाइड करके दीजिए, ताकि जिससे कि उनका भी जो है मोटिवेशन बढ़े और वो जो है कंप्यूटर के बारे में नई नई चीज सीख सके। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि इस गर्मी में आप जितने भी सारे CSC VLE है ज्यादा से ज्यादा बीसीसी में रजिस्ट्रेशन करेंगे, ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट को आप जो है ट्रेन करेंगे और ज्यादा से ज्यादा सर्टिफिकेट आप जो है यहाँ पर लोगों को प्रोवाइड करेंगे, ठीक है ना। इससे क्या होगा कि जो आपके आसपास के जो बच्चे हैं उनको भी एक नया मोटिवेशन मिलेगा और आपको भी जो है इसके माध्यम से अच्छी अर्निंग मिलने वाली है। तो उम्मीद करता हूं कि आज की वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इन्फॉर्मेटिव रही होगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हमारे चैनल पे आपको इसी तरह का कंटेंट मिलता रहता है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।